आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं तैमूर की आत्मकथा के बारे में। तैमूर का नाम हम सबने सुना है। बहुत ही क्रूर, निर्दयी और अत्याचारी शासक था। उसने अपनी आत्मकथा में भारत के बारे में जो जानकारी दी है वो जानकारी हम सबको जाननी चाहिए। उस समय भारत कैसा था, लोग कैसे थे, समाज कैसा था, परिस्थितियां कैसी थी, सारी जानकारी तैमूर ने अपनी आत्मकथा में लिखी है। मैं यकीन से कह सकता हूं ये वीडियो आपको बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देगा। जब मैं तैमूर की आत्मकथा का अध्ययन कर रहा था तो उस समय मुझे कुछ ऐसे तथ्य पढ़ने को मिले जिनके बारे में मैं सोच भी नहीं सकता था। उन तथ्यों को पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा कि जैसा हम अपने देश के बारे में सोचते हैं कि प्राचीन समय में हमारा देश ऐसा होगा, वैसा होगा, परंतु हमारा देश ऐसा वैसा नहीं था। आइए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो थोड़ा बड़ा है, आप लोग इसको पूरा देखना क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी जानकारी दी गई है जो सबको जाननी चाहिए। ये वीडियो राजनीतिक नहीं है, सिर्फ जानकारी की दृष्टि से वीडियो बनाया गया है, तो कृपया कर राजनीति से इसे बिल्कुल ना जोड़ें। आइए बात करते हैं तैमूर की आत्मकथा के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं तैमूर के साम्राज्य के बारे में। तो तैमूर का साम्राज्य इतने बड़े एरिया में फैला हुआ था, आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख लीजिए, इतने बड़े विशाल एरिया में उसका साम्राज्य फैला था। यह समरकंद जो कि उज्बेकिस्तान में है, और केस, केस में ही उसका जन्म हुआ था तैमूर का। इसकी चर्चा मैं आगे अभी करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर के बारे में। तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर की मूल प्रति यमन के बादशाह जाफर पाशा के पास थी। मैं हूं तैमूर की मूल प्रति से किसी लेखक ने हस्तलिखित प्रति तैयार की और उसे वो भारत लाया। वह हस्तलिखित प्रति किसी अंग्रेज अफसर के हाथों में लग गई और वो अंग्रेज अफसर उसे इंग्लैंड लेके चला गया था। अंग्रेज अफसर ने उस हस्तलिखित प्रति को डेवी नाम के एक अनुवादक को प्रदान की। डेवी ने क्या किया कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर व्हाइट की सहायता से उसका अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया। सत्रह सौ तिरासी में पहली बार तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर आम जनता के सामने आई। सत्रह सौ तिरासी से पहले तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर आम जनता के सामने नहीं आई थी। तैमूर जब सत्तर वर्ष का था तब उसने अपनी आत्मकथा मैं हूं तैमूर को बाएं हाथ से लिखना शुरू किया था, क्योंकि उसका दायां हाथ एक युद्ध में घायल हो गया था। तैमूर अपनी आत्मकथा पूरी होने से पहले ही मर गया था। इसके बाद उसकी आत्मकथा को इब्न अरब शाह ने पूरा किया था, परंतु इब्न अरब शाह ने क्या किया कि उसका नाम परिवर्तित कर दिया था। नाम क्या रखा था?
अजायब उल मुकर्दनी नवायब तैमूर कर दिया था। तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर का हिंदी में अनुवाद संजना कौल के द्वारा किया गया है। मैं उसी को आप सभी को पढ़ा रहा हूं और इसका उर्दू में अनुवाद खलील उल रहमान तथा डॉक्टर हमीद यजदानी ने किया था। तो ये तो थी एक बेसिक जानकारी तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर के बारे में, कैसे इसका ट्रांसलेशन हुआ, किसके पास इसकी ओरिजिनल प्रति थी, तो ये सारी चीज़ें आपको मालूम चल गई होंगी इससे। अब बात करते हैं तैमूर के प्रारंभिक इतिहास पर। देखिए, तैमूर का प्रारंभिक इतिहास, वैसे तो मैं इसके ऊपर एक पहले ही वीडियो बना चुका हूं, लेकिन उस वीडियो में मैंने जो जानकारी दी थी वो जानकारी इतिहास के माध्यम से दी थी, और इस वीडियो में मैं जो जानकारी आप सबको दे रहा हूं वो जानकारी दे रहा हूं तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर से। उसमें जो लिखा हुआ है वही जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूं। सबसे पहले बात करते हैं तैमूर के नाम की। तैमूर या Timur दो नाम लिखे मिलते हैं। हिंदी में तैमूर लिखा मिलता है और इंग्लिश में Timur लिखा मिलता है। तो नाम कैसे रखा गया था उसका, इसके पीछे एक बढ़िया सी कहानी है, आइए वो मैं आपको सुनाता हूँ। तैमूर के पिता का नाम था तुर्काई। जब वो सो रहे थे तो उन्हें सपना हुआ कोई फरिश्ता उनके पास आया है दो तलवारें लेके, और उस फरिश्ते ने दोनों तलवारें उनको सौंप दी हैं। जब ये उन्होंने सपना देखा तो इसके बाद वो कहाँ गए, एक मौलवी के पास गए और उस मौलवी को इस सपने के बारे में बताया। मौलवी ने पूछा कि सपना कितने बजे हुआ था? उन्होंने जवाब दिया कि सपना सुबह के समय हुआ था। तो मौलवी बोला कि तेरे घर एक लड़का पैदा होगा जो तेरा नाम पूरी दुनिया में रोशन करेगा। और वाकई में ऐसा हुआ। कुछ समय बाद तुर्काई के घर में एक बेटा पैदा हुआ। तुर्काई को याद था कि ये भविष्यवाणी मौलवी ने की थी। तुर्काई उस बेटे को लेके मौलवी के पास पहुंच गए और मौलवी से बोले कि इसका नाम रखिए। और मौलवी उस समय कुरान पढ़ रहा था और कुरान में कहीं Timur शब्द का उल्लेख किया गया था और उसका अर्थ था पृथ्वी में कंपन करना, Timur का अर्थ। देखिए, आज की कुरान में है या नहीं है ये शब्द, मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन तैमूर ने अपनी आत्मकथा में यही लिखा हुआ है। तो उस मौलवी ने क्या किया कि उस बच्चे का नाम तैमूर ही रख दिया और उसका मतलब होता है कि पृथ्वी में कंपन, यानी कि पृथ्वी को हिलाने वाला। और इतिहासकारों ने क्या लिखा हुआ है कि Timur का अर्थ होता है लोहा, लेकिन वास्तविक में लोहा इसका अर्थ नहीं था, जैसा कि तैमूर ने अपनी आत्मकथा में लिखा हुआ है। तो वास्तविक अर्थ क्या है तैमूर का? पृथ्वी में कंपन पैदा करने वाला या पृथ्वी को हिलाने वाला। तो ये तो थी एक छोटी सी कहानी कि उसका नामकरण कैसे हुआ था। उसका पूरा नाम था तुजा उल दीन तैमूर।
और जन्म कब हुआ था? 9 अप्रैल 1336 को कैस में हुआ था। ये कैस कहाँ है? आधुनिक उज्बेकिस्तान में है और इसका नाम है शहर ए सब्ज। इसको आपको याद रखना है। पिता का नाम तुर्काई था, जो मैं आपको अभी बता चुका हूं, और ये कैस शहर के सामंत थे। माता का नाम था तकीना खातून और राजवंश का नाम था तैमूरी राजवंश। मृत्यु कब हुई थी? 18 फरवरी 1405 को ओटरार में मृत्यु हुई थी। ये ओटरार कहाँ है? ये है आधुनिक कजाकिस्तान में। समाधि है समरकंद में और समरकंद कहाँ है? उज्बेकिस्तान में। आप जो सामने देख रहे हो यही समाधि है तैमूर की, जिसे किसने बनवाया था? जिसे तैमूर ने स्वयं ही बनवाया था। तैमूर का पहला शिक्षक मुल्ला अली बेग था, जिसने उसे प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की थी। तैमूर का दूसरा शिक्षक था शम्सुद्दीन, जिसने उसे कुरान की शिक्षा दी थी। कुरान की शिक्षा इसने इस तरह से दी थी कि पूरी कुरान तैमूर को अच्छे से याद हो गई थी। तैमूर ने शेख शम्सुद्दीन से शिक्षा प्राप्त करने के बाद अब्दुल्ला कुतुब के मदरसे में शिक्षा प्राप्त की, जहां पर उसने अपने सहपाठी योलास की हत्या कर दी थी, क्योंकि योलास उसे पसंद नहीं करता था। हत्या के बाद अब्दुल्ला कुतुब ने यासा कानून के तहत तैमूर को बचा लिया था। यहाँ पर एक कहानी है, वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। तैमूर एक दिन घुड़सवारी कर रहा था, उसी समय योलास उसके पास पहुंच गया और उससे कुछ कहने लगा, लेकिन तैमूर को बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने क्या किया कि एक तीर मार दिया जो कि उसके सीने में जाके लगा। सीने में तीर लगते ही वो गिर पड़ा और थोड़ी ही देर में उसकी मृत्यु हो गई थी। और इस हत्या के जुर्म से अब्दुल्ला कुतुब ने तैमूर को बचाया था, क्योंकि अब्दुल्ला कुतुब उसका शिक्षक था। वैसे तो शिक्षक किसका? योलास का भी था, लेकिन अब्दुल्ला कुतुब ने तैमूर को बचाया और योलास के संबंध में कह दिया था कि योलास एक घमंडी, अत्याचारी और बहुत ही गलत लड़का था, उसका मरना बिल्कुल जायज था। अगर वो जिंदा रहता तो न जाने कितनों पे अत्याचार करता। तो इस तरह से तैमूर को अब्दुल्ला कुतुब ने बचाया था। यासा या यसालो चंगेज खान के शासनकाल में लागू किया गया कानून था। उस समय उन देशों में इसी कानून का पालन किया जाता था। यासा एक मंगोल भाषा का शब्द है जिसका अर्थ कानून होता है। इसी कानून के तहत तैमूर चंगेज खान से अपना संबंध जोड़ता था, क्योंकि तैमूर के पूर्वजों ने चंगेज खान के उत्तराधिकारियों की पुत्री के साथ निकाह किया था। तैमूर के पूर्वजों में लराशर नोबान नाम का पहला व्यक्ति था जिसने इस्लाम को कबूल किया था। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि तैमूर के पूर्वज इस्लामिक नहीं थे।
लरासर नोबान नाम का कोई व्यक्ति था जिसने इस्लाम कबूल कर लिया था, इसके बाद ये इस्लामिक हो गए थे, लेकिन उससे पहले ये इस्लामिक नहीं थे। जब ये इस्लामिक नहीं थे तब इन्होंने क्या किया था कि चंगेज खान का कोई उत्तराधिकारी होगा, उसकी पुत्री के साथ विवाह किया था और इसी संबंध से तैमूर अपना रिश्ता चंगेज खान से जोड़ता था। अजरबैजान के शहर सबस्तर में जन्मे सैयद उद्दीन महमूद सबस्तरी की किताब गुलशन ए राज से तैमूर बहुत प्रभावित था। बल्ख में जन्मे मौलाना जलालुद्दीन रोमी की पुस्तक मसनवी को तैमूर ने पढ़ा था, परंतु तैमूर रोमी से बहुत नफरत करता था क्योंकि रोमी धार्मिक स्वतंत्रता का समर्थन करने वाला व्यक्ति था। तैमूर को धार्मिक स्वतंत्रता बिल्कुल पसंद नहीं थी। शुरुआत से ही उसके दिमाग में इस्लामिक कट्टरता को भरा गया था, क्योंकि उसे इस्लाम के अलावा दुनिया में कोई भी मजहब सर्वश्रेष्ठ दिखाई नहीं देता था। तैमूर ने 1380 से 1396 के मध्य आधुनिक अफगानिस्तान, खुरासान, सीस्तान, फारस, अजरबैजान, कुर्दिस्तान, मेसोपोटामिया आदि पर विजय प्राप्त कर ली थी। इन्हीं विजयों से उत्साहित होकर तैमूर ने भारत पर आक्रमण करने का निश्चय किया था। आप जो मैप देख रहे हैं इसको आप लोग ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ पर मैं एक बहुत ही अच्छी जानकारी आपको देने वाला हूँ। आपको ये ध्यान रखना है, ये है समरकंद और आधुनिक उज्बेकिस्तान में है ये। तो यहीं से तैमूर सेना लेकर निकला था और काबुल पहुंचा था। काबुल से खैबर दर्रे, ये यहाँ है खैबर दर्रा, खैबर दर्रे को पार करते हुए वो क्वेटा पहुंचा। क्वेटा पाकिस्तान में ही है और मुल्तान पहुंचा। मुल्तान भी आधुनिक पाकिस्तान में ही है। मुल्तान से वो सीधा मेरठ होते हुए दिल्ली पहुंचा था। इसी रास्ते से तैमूर दिल्ली पहुंचा था। लेकिन इतिहासकारों ने एक दूसरा रास्ता बताया हुआ है, लेकिन वो रास्ता इतिहासकारों के अनुसार है और तैमूर ने अपनी आत्मकथा में इसी रास्ते का उल्लेख किया है, इसीलिए मैंने इस रास्ते को आप सबको बताया हुआ है। अब बात करते हैं तैमूर का भारत पर आक्रमण। कहानी यहां से शुरू होती है। मैं अपनी सेना लेकर, यानी तैमूर कह रहा है कि मैं अपनी सेना लेकर समरकंद से निकला। सबसे पहले मैंने आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाह तू जानता है कि मैं तलवार के घाव या मौत के ख्याल से नहीं डरता हूं। मैं आज जो कुछ भी कह रहा हूं वो डर की वजह से नहीं कह रहा, क्योंकि मैं जानता हूं वीर पुरुष का बिस्तर लड़ाई का मैदान होता है। एक मर्द को लड़ाई के मैदान में ही मौत आनी चाहिए। अगर मैं इस सफर से वापस आ सका और समरकंद पहुंचने तक मेरी जिंदगी बची रही तो मैं इस शहर में तेरी इबादत के लिए ए मेरे अल्लाह एक आलीशान मस्जिद बनवाऊंगा।
ये किसने कहा था? तैमूर ने कहा था जब वो भारत पे आक्रमण करने के लिए निकला था। समरकंद से तैमूर काबुल पहुंचा। गौर का शासक अब्दुल कलजाई था। अब्दुल कलजाई ने क्या किया कि अपने प्रसिद्ध बीस हजार सैनिकों के साथ तैमूर की सेना में वो शामिल हुआ। अब तैमूर के सेना की संख्या एक लाख बीस हजार हो गई थी। तैमूर काबुल से अपनी सेना लेकर कंधार की तरफ निकलने वाला ही था, परंतु उससे पहले कंधार का शासक स्वयं तैमूर के पास पहुंच गया था। कंधार के शासक ने तैमूर का स्वागत किया। तैमूर ने उससे पूछा, क्या हिंदुस्तान जाने के लिए खैबर के दर्रे से ही जाना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है? इस पर कंधार के शासक ने कहा, नहीं अमीर, अगर यहां से कोई पंजाब जाना चाहे तो उसे खैबर का दर्रा जरूर पार करना पड़ता है। कंधार के शासक ने तैमूर को बारह मार्गदर्शक दिए जो तैमूर के साथ मुल्तान तक आए। तैमूर कंधार से खैबर दर्रे को पार करके क्वेटा पहुंचा। उस समय क्वेटा का शासक अब्दुल्ला वली उल मुल्क था। वली उल मुल्क ने तैमूर का स्वागत किया और पूछा, अमीर तू कहाँ जाना चाहता है और तेरा क्या करने का इरादा है? इस पर तैमूर ने जवाब दिया, मैं हिंदुस्तान को जीतकर उसे अपने साम्राज्य का हिस्सा बनाना चाहता हूं। वली उल मुल्क बोला, अमीर तू हिंदुस्तान को जीतने का ख्याल छोड़ दे। तैमूर ने कारण पूछा। वली उल मुल्क बोला, हिंदुस्तान में दो हजार बादशाह हैं। अगर खुदा तुझे सौ साल की उम्र भी दे और तू अपनी पूरी उम्र लड़ता रहे, तब भी तू पूरे हिंदुस्तान को नहीं जीत सकता। इस पर तैमूर ने कहा, तो फिर महमूद गजनवी ने पूरे हिंदुस्तान को कैसे जीत लिया था? वली उल मुल्क बोला, अमीर महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान का सिर्फ एक कोना ही जीत पाया था। तुझे मालूम है कि हिंदुस्तान कितना विशाल देश है, कैसी कैसी जातियां वहां पर निवास करती हैं। हिंदुस्तान के एक कोने पर बेहद सर्दी पड़ती है तो दूसरे कोने पर बेहद गर्मी पड़ती है। हिंदुस्तान में एक कोने के लोग गाय को पवित्र मानते हैं और दूसरे कोने के लोग जिंदा आदमी को खा जाते हैं। इस पर तैमूर ने कहा, ये सारी चीजें मुझे हिंदुस्तान पर विजय प्राप्त करने से नहीं रोक सकती। मैं वो शासक हूं जिसने आधी दुनिया को अपने अधीन कर लिया है, फिर हिंदुस्तान क्या चीज है? वली उल मुल्क ने कहा, अमीर मुझे तेरी बहादुरी पर शक नहीं है, मैंने तेरी बहादुरी के किस्से सुने हैं, परंतु तेरा हिंदुस्तान को जीतने का ख्वाब पूरा नहीं होगा। तू हिंदुस्तान के सारे बादशाहों पर विजय हासिल कर सकता है, परंतु वहां की महामारी पर विजय हासिल नहीं कर सकता।
हिंदुस्तान की महामारी वहां के लोगों पर असर नहीं करती है, परंतु दुश्मन सेनाओं को जिंदा नहीं छोड़ती। वली उल मुल्क की बातें सुनकर तैमूर जोर से हंस पड़ा और बोला, अगर तू उम्र में मुझसे बड़ा नहीं होता तो मैं तेरा आदर नहीं करता। मुझे लगता है तेरी मत मारी गई है। क्वेटा से तैमूर मुल्तान पहुंचा। उस समय मुल्तान का राजा पनसंग जंग था। पनसंग जंग हिंदू राजा था, परंतु उसने तैमूर की अधीनता स्वीकार कर ली थी। उस समय हिंदुस्तान की सीमा मुल्तान से शुरू होती थी। तैमूर ने पनसंग जंग से दिल्ली के बारे में पूछा। पनसंग जंग को जो दिल्ली के बारे में मालूम था उसने सब कुछ तैमूर को बता दिया। अभी दिल्ली का सुल्तान मल्लू इकबाल है। दिल्ली का वास्तविक सुल्तान महमूद खिलजी था, परंतु मल्लू इकबाल ने जबरदस्ती दिल्ली की सत्ता पर कब्जा कर लिया है। महमूद खिलजी को जेल में डाल दिया। मल्लू इकबाल के पास 2000 हाथी हैं, परंतु सेना के बारे में मुझे जानकारी नहीं है। तैमूर ने पूछा, हम दिल्ली कैसे पहुंच सकते हैं? इस पर पनसंग जंग ने जवाब दिया कि दिल्ली पहुंचने से पहले तुम्हें मेरठ, लोनी और जुम्बा के किलों पर विजय प्राप्त करनी पड़ेगी। बिना इन किलों पर विजय प्राप्त करे तुम दिल्ली तक नहीं पहुंच सकते। तैमूर ने पनसंग जंग से फिर कहा, क्या तुम कुछ ऐसे विश्वास पात्र मार्गदर्शक मेरे साथ भेज सकते हो जो मुझे दिल्ली तक पहुंचा सकें? पनसंग जंग बोला, अहो भाग्य सर आंखों पे। पनसंग जंग ने अपने चार विश्वास पात्र मार्गदर्शकों को तैमूर के साथ दिल्ली भेजा। तैमूर ने मुल्तान से दिल्ली के लिए प्रस्थान किया, परंतु उससे पहले उसने सुबह की नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के दौरान उसे ढोल और बांसुरी की आवाज सुनाई दी। तंबू के बाहर निकलकर देखा तो पास वाली बस्ती के कुछ लोग नहर की तरफ जनाजा लेकर जा रहे थे, यानी अर्थी लेकर जा रहे थे। जनाजे पर लाल रंग का कपड़ा डाला गया था, परंतु फिर भी लाश का चेहरा दिखाई दे रहा था। एक जवान औरत लाल कपड़े पहने हुए जनाजे के पीछे रोती हुई चल रही थी। जनाजे को नहर के किनारे ले गए। वहां पर कुछ लोगों ने ईंधन जमा करके रखा था। जनाजा उठाने वालों ने जनाजा ईंधन के ऊपर रख दिया। फिर रोती हुई उस जवान औरत के हाथ पांव जंजीर से बांध दिए। ढोल की आवाज भी बंद हो गई, लेकिन बांसुरी बजाने वाला कोई और धुन बजाने लगा। इसके बाद जंजीर से बंधी हुई उस औरत को उसी चिता पर लिटाया गया और फिर आग दिखाई गई।
आग लगने के बाद वह औरत पूरी तरह भड़क उठी। उस औरत की चीख जंगल में गूंजने लगी। कुछ देर के बाद हवा में जले हुए मांस की बुरी गंध फैल गई। इस घटना को सती प्रथा कहते हैं। जब मैंने इस घटना के बारे में तैमूर की आत्मकथा में पढ़ा तो मुझे बहुत दुख हुआ और ये सती प्रथा अंग्रेज़ों के शासनकाल में आके ख़त्म हुई थी। मुल्तान से निकलने के बाद तैमूर ने मेरठ की तरफ़ प्रस्थान किया। मेरठ का किला एक टीले पर बना था। उस समय वहाँ का कोतवाल आलाशार था, जिसने तैमूर को रास्ता देने से इनकार कर दिया था। तैमूर ने आलाशाह से बातचीत की, परंतु उसने तैमूर की एक भी बात नहीं मानी और युद्ध करने का निश्चय किया। तैमूर ने सेना को किले पर चढ़ाई करने का आदेश दिया। कुछ ही देर में तैमूर के सैनिक किले में प्रवेश कर गए। नतीजा ये हुआ कि आलासार के सिपाही भयभीत हो गए और हथियार डाल दिए। दोपहर के करीब आलासार को कैद कर लिया गया। इसके बाद लोहे का एक पिंजरा बनवाया गया, जिसमें आलासार को बंद किया गया। इसके बाद पिंजरे को आग के ऊपर रखा गया, परंतु कुदरत का ऐसा करिश्मा हुआ कि उसी समय भयानक बारिश होने लगी और आग बुझ गई। आग बुझने के बाद तैमूर को ऐसा लगा कि अल्लाह नहीं चाहता है कि इसकी हत्या की जाए, इसीलिए उसने आग बुझा दी है। इसके बाद तैमूर ने आलासार को मेरठ के किले में ही कैद कर दिया और वहाँ पर कुछ अपने सैनिक बिठा दिए। बाकी सेना के साथ तैमूर लोनी की तरफ़ प्रस्थान कर गया। लोनी का किला मेरठ के किले की तरह ही पहाड़ी पर बना हुआ था। उस समय लोनी के किले का कोतवाल करतार था। तैमूर ने अपने छोटे बेटे साद बकास, जिसकी उम्र उस समय 18 वर्ष थी, तैमूर ने उसे दस हज़ार सैनिकों की एक छोटी सी सेना का सेनापति बनाया। लोनी किले को घेर के रखने की ज़िम्मेदारी दी और कहा कि अगर ये ज़िम्मेदारी तूने पूरी नहीं की तो मैं फिर तुझे छोड़ूँगा नहीं। साद बकास बोला, अमीर, इत्मीनान रखिए, मैं ऐसा करूँगा जो सोचा भी नहीं होगा। इसके बाद तैमूर अपनी सेना के साथ जुम्बा किले की तरफ़ प्रस्थान किया, परंतु उसके मन में बार बार ये विचार आ रहा था कि मैं अब अपने पुत्र को दोबारा नहीं देख पाऊँगा। साद बकास तैमूर का सबसे छोटा बेटा था और सबसे छोटी संतान दूसरे बच्चों से ज़्यादा प्यारी होती है, इसीलिए तैमूर का मन बार बार विचलित हो रहा था। तैमूर ने बिना कुछ सोचे समझे ही अपनी सेना के साथ जुम्बा किले की तरफ़ प्रस्थान किया। उधर करतार को यह मालूम चल गया था कि तैमूर की सेना ने मेरे किले को घेर के रखा है। करतार ने रात के अंधेरे में सात बकास के सैनिकों पर हमला कर दिया, जिसमें दो सैनिक पकड़ लिए गए। उन दोनों सैनिकों को करतार ने बुरी यातनाएँ दी और उनसे सारी जानकारी पूछ ली।
करतार ने साद बकास के नेतृत्व वाली सेना पर हमला करने का निश्चय किया। रात होते ही करतार ने बहुत सारे हाथियों को साद बकास की छावनी में छोड़ दिया, जिससे उसके घोड़ों में भगदड़ मच गई, क्योंकि उसके घोड़ों ने और सैनिकों ने हाथियों को कभी देखा ही नहीं था। सेना भयभीत हो गई। साद बकास को आसानी से करतार के सिपाहियों ने बंदी बना लिया। अगले दिन साद बकास को करतार के सामने लाया गया। करतार ने साद बकास से कहा, तू अपने बाप तैमूर को चिट्ठी लिख। उस चिट्ठी में उससे ये कह दे कि अपनी सेना लेकर इस देश से निकल जाए, वरना साद बकास की हत्या कर दी जाएगी। साद बकास बोला, मेरा बाप ऐसा नहीं है जो अपने बेटे की जान बचाने के लिए अपनी सेना हिंदुस्तान से निकाल ले जाएगा। करतार बोला, ठीक है तो मैं तेरे बाप को बेटे के मातम में बिठा देता हूँ। साद बकास बोला, करतार मुझे मत मार। करतार बोला, मुझे किसी भी तरह तेरी हत्या करनी है ताकि मैं उन लोगों का बदला ले सकूँ जिनकी हत्या तेरे बाप ने मेरठ के किले में की है। इसके बाद साद बकास ने अपनी गर्दन सीधी करके कहा, तो ठीक है, मेरा सर तन से जुदा कर दे। करतार बोला, मैं तेरा सिर तन से अलग नहीं करूँगा, क्योंकि मैं तेरा सिर शरीर से अलग करना ही नहीं चाहता हूँ। साद बकास बोला, अच्छा तो तू मुझे किस तरह मारेगा? करतार बोला, मैं तेरा सीना चीर के उसमें से तेरा दिल निकाल लूंगा, फिर तेरे शरीर में भूसा भरूंगा और तेरी लाश को किले की मीनार पर लटका दूंगा। साद बकास बोला, करतार तू मुझे यातना देकर मत मार। इसके बाद करतार ने साद बकास का सीना चीर दिया और साद बकास चीख पड़ा। उसकी चीखें इतनी तेज थीं कि उसके छावनी तक सुनाई दे रही थीं। छावनी में छुपे सैनिक उसकी चीखें सुन रहे थे, परंतु किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि उसे बचाया जा सके। कुछ ही देर में साद बकास की चीखें शांत हो गईं और करतार ने जल्लादों को आदेश दिया कि इसके शरीर में भूसा भरा जाए। भूसा भरने के बाद साद बकास की लाश को लोनी के किले के ऊपर लटका दिया गया। उधर तैमूर अपनी सेना के साथ जुम्बा किले के पास पहुंच गया और जुम्बा किला कहाँ था? लोनी और दिल्ली किले के बीच में था, परंतु उसे साद बकास की हत्या का पता नहीं चला था। जुम्बा किला समतल जमीन पर बना हुआ था। उस समय हिंदुस्तान में जुम्बा सांपों को कहा जाता था। तैमूर ने किले को देखा। किले की रक्षक हिंदू औरतें थीं। उनके हाथ में कोई हथियार नहीं था।
तैमूर को लगा कि सैनिक किले में छुपे हुए हैं और उन्होंने अपनी औरतों को आगे कर दिया है। तैमूर ने जुम्बा किले के पास ही अपनी छावनी लगाई, परंतु रात में सांपों ने उस पर हमला कर दिया। तैमूर के बहुत सारे सैनिक सांपों के द्वारा डस लिए गए। तैमूर ने किले की एक दीवार बारूद की सहायता से गिरा दी और उसके कुछ सैनिक किले के अंदर प्रवेश कर गए। किले के अंदर कुछ हिंदू औरतें थीं। उनके हाथ में छोटे छोटे डंडे थे। हर डंडे के ऊपर लाल रंग का कपड़ा लगा हुआ था, जिन्हें वो हिला रही थीं और जुम्बा जुम्बा कह रही थीं। तैमूर को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उसने द्विभाषियों को बुलाया और उन हिंदू औरतों से पूछा, कौन हो तुम और तुम्हारे पति कहाँ हैं? हिंदू औरतों ने जवाब दिया, हम ब्रह्मा समुदाय से हैं। मैंने स्वयं को विष्णु के लिए समर्पित कर दिया है, इसीलिए मैंने विवाह नहीं किया है। तैमूर समझ गया कि वे सन्यासिनी हैं। तैमूर ने फिर पूछा, तुमने ये सांप क्यों पाल रखे हैं? औरतों ने जवाब दिया कि कोई भी आक्रमणकारी इस किले के अंदर ना आ सके, इसीलिए मैंने असंख्य सांपों को इस किले में पाल रखा है। तैमूर समझ गया कि ये औरतें संन्यासी नहीं, बल्कि किले की रक्षक हैं और उन्होंने ये सांप मेरे सैनिकों को डसने के लिए पाल रखे हैं। तैमूर ने उन औरतों को पकड़कर उसी किले में कैद कर दिया और वहां पर अपने कुछ सैनिक छोड़ दिए ताकि उनके लौटने तक वो सैनिक किले की रक्षा कर सकें। जुम्बा किले पर कब्जा करने के बाद तैमूर दिल्ली की ओर अपनी सेना लेकर प्रस्थान हुआ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो संन्यासी औरतें थीं ये ब्रह्मा समुदाय से थीं और जुम्बा किले की ये रक्षक थीं। तैमूर ने जिन औरतों को कैद किया था वो बहुत ही वृद्ध थीं, यानी कि बहुत बूढ़ी औरतें थीं, उनको कैद किया था। इनमें से बहुत सारी औरतें जवान थीं। उन जवान औरतों को क्या किया था तैमूर ने कि अपने सैनिकों को उन्हें दे दिया था और कह दिया था कि तुम जैसे चाहो इनका इस्तेमाल कर सकती हो। इसके बाद वो दिल्ली की तरफ प्रस्थान कर गया था। तैमूर अपनी सेना के साथ दिल्ली के लिए निकला ही था कि कुछ अछूत उससे मिलने आए। वो अछूत तैमूर की सेना में शामिल होना चाहते थे। तैमूर को लगा कि ये दुश्मन की चाल है। तैमूर ने उनसे पूछा, कौन हो तुम और मेरी सेना में क्यों शामिल होना चाहते हो? उन लोगों ने कहा, अमीर, हम अछूत हैं। हम सबकी नज़रों में नीच समझे जाते हैं। हम दूसरों का बचा कुचा खाना और हड्डियां खाते हैं। हमें कूड़ा करकट उठाने और गंदगी धोने के अलावा हिंदू कोई काम नहीं करने देते हैं। हम जान गए हैं कि तू यहाँ से दिल्ली पर अधिकार करने के लिए जा रहा है। हम तेरी सेना में शामिल होकर तेरी मदद करेंगे। इसके बदले में तू मुझे इतना खाना दे देना ताकि मेरे बच्चे भूखे ना रहें।
तैमूर ने कहा, मैं हिंदुस्तान के उन इलाकों में तुम्हें जमीन दूंगा जहां मुसलमान रहते हैं, ताकि तुम अपने बीबी बच्चों के साथ वहां रह सको। अछूतों से बातचीत करने के बाद तैमूर यज़दा नाम के एक कस्बे में पहुंचा, जहां पर बहुत सारे ईरानी शरणार्थी रहते थे जो अग्नि पूजक थे। यहाँ पर मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहूँगा। तैमूर ने जब जुम्बा किले पर कब्जा किया और उसके बाद वो दिल्ली की तरफ चला तो रास्ते में कुछ निचली जातियों के लोग उससे मिलने आए और उन्होंने कहा कि अमीर, हमें मालूम है कि तुम दिल्ली पर कब्जा करने जा रहे हो, लेकिन हम तुम्हारी मदद करना चाहते हैं और तुम्हारी सेना में शामिल होना चाहते हैं। तैमूर को लगा कि ये दुश्मन की चाल है, क्योंकि हिंदुस्तानी हमारी सेना में क्यों शामिल होंगे। इस पर तैमूर ने कहा कि तुम हमारी सेना में क्यों शामिल होना चाहते हो? तो उन्होंने बताया कि हिंदू हमें नीच समझते हैं, अछूत समझते हैं, घर नहीं बनाने देते हैं, अच्छा खाना नहीं खाने देते हैं, जो उनका बचा कुचा खाना है वही हम खा सकते हैं, अगर वो खाना ना मिला तो मरे हुए जानवरों की हड्डियां या मरे हुए जानवरों का मांस खाते हैं। इसीलिए हम तुम्हारी मदद करना चाहते हैं और दिल्ली पर तुम विजय प्राप्त कर लो, उसके बाद तुम हमें इतना खाना दे देना ताकि मेरे बच्चे भूखे ना सोएं। इस पर तैमूर ने उनसे कहा कि तुम्हारे साथ जब इतना अत्याचार होता है तो तुम इस्लाम में क्यों नहीं आ जाते? इस्लाम में तुम्हें कोई नीच नहीं समझेगा और हर वो काम तुम कर सकते हो जो हम सब करते हैं। तुम सेना में शामिल हो सकते हो, सरदार बन सकते हो, शासक बन सकते हो। इस पर उन निचली जाति के लोगों ने कहा कि अगर हमने धर्म परिवर्तन किया तो हिंदू हमें मार डालेंगे। तैमूर ने कहा कि मैं तुम्हें हिंदुस्तान के उन इलाकों में जमीन और घर दूंगा जहां पर मुसलमान रहते हैं और मुसलमान तुम्हारे साथ कोई अत्याचार नहीं करेंगे। इसके बाद उन निचली जाति के लोगों ने तैमूर की बात को मान लिया था। तैमूर अपनी आत्मकथा में लिखता है कि मैं जहां भी गया असंख्य लोग मेरे पास आते थे, कहते थे कि हम हिंदुओं के अत्याचार से बहुत परेशान हैं, हम इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। और इस तरह से उन्होंने इस्लाम को कबूल किया। इसके बाद तैमूर ने कुछ समय यजदा नाम के कस्बे में बिताया और वहां से वह दिल्ली की तरफ प्रस्थान कर गया था। अगली सुबह वह दिल्ली पहुंचा और उस समय दिल्ली एक प्राचीर यानी कि दीवार से घिरा हुआ था और प्राचीर के पास बड़ी खाई खोदी गई थी जिसमें पानी भरा हुआ था। जब शाम हुई तो एक आदमी लाल कपड़े पहने हुए दिल्ली की प्राचीर पर दिखाई दिया। यहाँ पर थोड़ा मैं आपको समझाना चाहूँगा, निचली जातियों से बातचीत करने के बाद तैमूर कहाँ पहुंचा है? दिल्ली के पास एक यजदा नाम का कस्बा था वहां पर, और वो पूरा कस्बा ईरानी शरणार्थी थे जो पारसी उनका था, वही रहते थे। उन्होंने तैमूर का स्वागत किया, तैमूर से बातचीत की।
और तैमूर को बताया कि हम यहाँ पे कैसे जीवन जी रहे हैं। इस पे तैमूर ने कहा था कि अगर तुम वापस ईरान जाना चाहो तो मैं वहाँ पे तुम्हें घर भी दूंगा और ज़मीन भी दूंगा। तो वहाँ के पारसियों ने कह दिया था कि अब हम हिंदुस्तान में ही सही हैं, क्योंकि वहाँ जाएंगे फिर कोई नया शासक आएगा, फिर वो हमें यहाँ पे खदेड़ देगा, इसीलिए यहीं पे हम अच्छे हैं। इसके बाद वो दिल्ली की तरफ प्रस्थान कर गया था। अगली सुबह वो दिल्ली पहुंच गया था और दिल्ली उस समय एक दीवार से घिरा हुआ था। दीवार के आसपास एक खाई खोदी गई थी जिसमें पानी भरा हुआ था। जब शाम हुई तो एक आदमी लाल कपड़े पहने हुए दिल्ली की उस प्राचीर पे तैमूर को दिखाई दिया। उस आदमी ने हाथ उठाया और कहा, अमीर तैमूर। इसके बाद अमीर तैमूर ने जवाब दिया, हाँ मैं हूं अमीर तैमूर। फिर उसने कहा, तू क्या करना चाहता है? अमीर तैमूर को उसकी भाषा समझ में नहीं आ रही थी। उसने द्विभाषियों को बुलाया। द्विभाषी ने बताया कि वह दिल्ली के सबसे बड़े मंदिर का ब्राह्मण है। इसके बाद तैमूर ने वहीं पर अपना शिविर लगाया। तैमूर ने अपने गुप्तचरों को लोनी किले की जानकारी के लिए भेजा। गुप्तचर को जब मालूम हुआ कि साद बकास की हत्या कर दी गई है तो वह डर गया। वापस तैमूर के पास आया और कुछ नहीं बोला। तैमूर ने कहा कि डर मत, जो तुझे मालूम है बता दे। गुप्तचर ने बताया कि कोतवाल करतार ने तेरे बेटे की हत्या कर दी है। इसके बाद तैमूर ने दिल्ली की प्राचीर को बारूद से तहस नहस कर दिया। तैमूर ने अपने सरदारों को आदेश दिया, दिल्ली को जीतने के बाद वहां जो कुछ मिलेगा उसके मालिक तुम हो। जो जवान सामने आए उसे अपना गुलाम बना लो। इसी तरह जो औरत तुम्हें पसंद आए उन पर अधिकार कर लो। तैमूर का दामाद कुर्रा खान समझ गया कि हमें क्या करना है। इसके बाद दिल्ली की प्राचीर पर ब्राह्मण फिर दिखाई दिया और तैमूर से बोला, अगर दिल्ली पर हमला किया तो तेरी उम्र घट जाएगी और तू जल्द ही किसी मुसीबत में पड़ जाएगा। तैमूर ने जवाब दिया, मैं दुश्मन से डरने वाला नहीं हूं, मौत सिर्फ एक बार आती है। इसके बाद तैमूर ने अपना युद्ध वेश पहना, जो युद्ध के समय जो ड्रेस पहनी जाती है वो पहना, सिर पर टोप रखा, एक हाथ में तलवार और दूसरे हाथ में कुल्हाड़ी ली और घोड़े पर सवार हो गया। सैनिकों से कहा, चलो आगे बढ़ो। इसके बाद कुछ हिंदू सैनिकों ने तैमूर का रास्ता रोका। तैमूर उन सिपाहियों के बीच कूद गया और दोनों हाथों से उन हिंदू सैनिकों पर वार करने लगा। तैमूर ने उन सभी सैनिकों को मार डाला और शहर में प्रवेश कर गया। तैमूर के पीछे उसका दामाद कुर्रा खान बहुत सारे सैनिकों के साथ दिल्ली शहर में प्रवेश कर गया। जैसे ही शहर के लोगों को इसकी सूचना हुई तो लोग चीखने पुकारने लगे।
औरतें विलाप करने लगी, बच्चे रोने लगे और हिंदू सैनिकों के तेज आवाज वाले शोर ने ऐसा हंगामा किया कि उसका वर्णन तैमूर ने अपनी आत्मकथा में भी नहीं कर पाया। तैमूर अपनी सेना के साथ आगे बढ़ता गया। कुछ ही देर में तैमूर का पूरा शरीर खून से लथपथ हो गया। उसने अपने आसपास अपने विश्वास पात्र सैनिकों को पाया और जोर से बोला, तुम आज पवित्रता के सबसे ऊंचे स्थान पर पहुंच गए हो, क्योंकि तुमने रक्त से स्नान किया है। किसी भी सूरवीर के लिए रक्त से स्नान करना बहुत ही सौभाग्य की बात होती है। तैमूर ने जब अपने हाथों की तरफ देखा तो उसके दोनों हाथ बुरी तरह घायल हो चुके थे, पैरों से खून निकल रहा था। तैमूर ने लड़ाई की कमान अपने दामाद कुर्रा खान को सौंप दी। कुछ समय बाद तैमूर बेहोश हो गया। जब उसकी आंख खुली तो उसने स्वयं को शल्य चिकित्सक के पास पाया। कुर्रा खान ने दिल्ली शहर के अनेक हिस्सों को आग के हवाले कर दिया ताकि हिंदू सैनिक अपने परिवार को बचाने के लिए निकल जाएं और तैमूर के सैनिक आसानी से दिल्ली किले पर अधिकार कर लें। कुर्रा खान का ये तरीका काम कर गया और उसने आसानी से दिल्ली के किले पर अधिकार कर लिया। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि दिल्ली में आग क्यों लगाई गई थी। इसीलिए लगाई गई थी क्योंकि कुर्रा खान, जो कि तैमूर का दामाद था, वो समझ गया था कि दिल्ली में अधिकतर हिंदू रहते हैं और हिंदू सैनिक ही उस समय किले की रक्षा कर रहे थे, तो इनको कैसे यहाँ से हटाया जाए, इनके घरों में आग लगा दो तो ये या तो घर बचाएंगे या फिर किला बचाएंगे। तो अधिकतर जो हिंदू सैनिक थे उन्होंने क्या किया कि अपने घरों को बचाने के लिए निकल गए। किले में उन सैनिकों की संख्या हो गई कम। कुर्रा खान ने जो बाद बाकी जो सैनिक थे किले की रक्षा कर रहे थे उनको मार के किले पे अधिकार कर लिया था। घायल अवस्था में तैमूर ने कुर्रा खान को आदेश दिया कि जब तक मल्लू इकबाल और महमूद खिलजी बंदी ना बनाए जाएं तब तक शहर से किसी को भी भागने ना दिया जाए। उनकी गिरफ्तारी के बाद बूढ़े आदमियों, बच्चों और औरतों को शहर से जाने दिया जाए, मगर जवान मर्दों और जवान औरतों को बाहर जाने से रोका जाए क्योंकि उन्हें गुलाम और लौंडिया बनाया जाएगा। यहाँ पर थोड़ी सी मैं बात करना चाहूँगा। तैमूर घायल था, शल्य चिकित्सक के पास पड़ा हुआ था। वहीं से उसने आदेश दिया अपने दामाद कुर्रा खान को कि जब तक मल्लू खान, जो कि दिल्ली का उस समय का शासक था, हालांकि ये नाम थोड़े गलत हैं, और महमूद खिलजी, हालांकि महमूद तुगलक नाम था, तो इन दोनों को जब तक बंदी ना बनाया जाए तब तक शहर से किसी को बाहर ना जाने दिया जाए। जब इनकी गिरफ्तारी हो जाए इसके बाद जो बूढ़े व्यक्ति हैं और बच्चे हैं और बूढ़ी औरतें हैं उनको शहर से बाहर जाने की अनुमति दे दी जाए। लेकिन याद रहे कि जवान मर्द और जवान औरतों को बाहर नहीं जाने दिया जाए, क्योंकि जवान मर्दों को अपना गुलाम बनाएंगे और जो जवान औरतें हैं उनको लौंडिया बनाएंगे। उस समय लौंडिया उस औरत को कहा जाता था जो अपने जिस्म से, अपनी सुंदरता से सैनिकों को खुश करती थी। कुछ ही समय बाद कुर्रा खान ने मल्लू इकबाल और महमूद खिलजी को बंदी बना लिया। इसके बाद तैमूर के लिए तख्त लाया गया और उसे उस पर लिटाकर मल्लू इकबाल के महल में ले जाया गया। तैमूर इस युद्ध में इतना घायल हो गया था कि खड़ा भी नहीं हो सकता था। तैमूर तीन दिन तक मल्लू इकबाल के महल में ही रहा, क्योंकि दिल्ली के वातावरण में इतना धुआं छा गया था कि बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया था। कुछ समय बाद कुर्रा खान दौड़ता हुआ आया और बोला, अमीर, तेरे सैनिकों को उल्टी और दस्त हो रहे हैं। हकीम से पूछा तो वह कह रहा है कि कोई महामारी है, इसका इलाज संभव नहीं है। उस समय तैमूर को क्वेटा के सुल्तान अब्दुल्ला वली उल मुल्क की याद आई। उसने कहा था, तू दिल्ली को तो जीत सकता है, परंतु वहां की महामारी से नहीं जीत सकता। महामारी का नतीजा देखकर कुर्रा खान बोला, अमीर, अगर यहां रुका तो तेरे सारे सैनिक इस महामारी से मारे जाएंगे। अब इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं है कि हम दिल्ली से निकल जाएं। तैमूर के बहुत सारे सैनिक महामारी की चपेट में आ गए थे। तैमूर उन्हें छोड़कर जाना नहीं चाहता था, लेकिन उसके सिवा तैमूर के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। तैमूर ने उस ब्राह्मण को बुलाया जो बार बार दिल्ली की प्राचीर पर आकर तैमूर को डराता था। तैमूर ने उस ब्राह्मण से पूछा, क्या नाम है तेरा? ब्राह्मण ने जवाब दिया, गानी होता। तैमूर ने ब्राह्मण से अपने नाम का मतलब पूछा। ब्राह्मण बोला, मेरे नाम का अर्थ है पवित्र अग्नि। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि ब्राह्मण और तैमूर के मध्य में बहुत सारी बातचीत हुई थी और जिस ब्राह्मण का तैमूर ने यहाँ पे उल्लेख किया है वो दिल्ली के सबसे बड़े मंदिर का पुजारी था और तैमूर को वो बार बार डराता था, कहता था कि अगर तूने किले पर और दिल्ली पे अधिकार किया या आक्रमण किया तो तेरी उम्र कम हो जाएगी, तू जल्दी मर जाएगा, बीमारियां तुझे घेर लेंगी। ऐसी बातें तैमूर से करता था। लेकिन तैमूर को हिंदी भाषा आती नहीं थी, वो द्विभाषियों को लेके उससे बातचीत करता था और तैमूर ये भी जानता था कि ये सारी बातें व्यर्थ हैं, ये सिर्फ डराने का काम है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके बाद तैमूर ने मल्लू इकबाल, महमूद खिलजी और उस ब्राह्मण को बंदी बनाया।
दिल्ली से बाहर निकलने का निश्चय किया, परंतु बहुत सारे अछूत फिर से आ गए जो कि दिल्ली के ही थे। तैमूर के पास आए और कहने लगे कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, वरना ये हिंदू मेरे ऊपर जुल्म करते रहेंगे। उनका जुल्म दिन रात बढ़ता ही जाता है। हमारी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया है, हमें ना तो खेती करने देते हैं और ना ही चैन से जीने देते हैं। तुम हमें अपने साथ ले चलो, हम इस्लाम कबूल कर लेंगे। तैमूर ने क्या किया कि क्वेटा के सुल्तान वली उल मुल्क को संदेश भिजवाया कि मेरे साथ बहुत सारे अछूत आ रहे हैं, उनके लिए खेती और घर का इंतजाम करो, सारा खर्चा मैं दूंगा। अब यहाँ पर बात आती है कि तैमूर ने इन निचली जाति के लोगों को क्वेटा में ही क्यों बसाया, क्योंकि क्वेटा से हिंदुस्तान की सीमा लगती थी और क्वेटा की अधिकतर आबादी मुस्लिम थी। इसीलिए तैमूर ने क्या किया था कि क्वेटा के सुल्तान को आदेश दिया था कि खेती और घर का इंतजाम करो, बहुत सारे जो अछूत लोग हैं मेरे साथ आ रहे हैं, तुम उन्हें घर दो, जमीन दो और जितना तुम्हारा खर्चा होगा वो सब मैं दूंगा। इसके बाद उन अछूत हिंदुओं को क्वेटा के सुल्तान वली उल मुल्क ने अपने यहाँ घर और जमीन दिए। बाद में सभी अछूतों ने इस्लाम को कबूल कर लिया था। तैमूर अपनी सेना के साथ वापस लौटा और लोनी किले पर पहुंचा। अब लोनी किले पर क्यों गया था? क्योंकि उसे याद था कि मेरे बेटे की लोनी किले पर हत्या हो गई है। तैमूर ने दूर से देखा, किले के ऊपर उसके बेटे साद बकास की लाश टंगी हुई थी। तैमूर को अत्यधिक क्रोध आया और उसने लोनी के किले पर सीधा आक्रमण कर दिया। उस किले में करतार अपने सैनिकों के साथ मौजूद था। करतार अपने सैनिकों के साथ बहादुरी से लड़ा। तैमूर ने करतार को देखते ही उस पर इतनी ताकत से हमला किया कि उसके हाथ से तलवार छूट गई। जैसे ही करतार की तलवार हाथ से छूटी और वह उस तलवार को उठाने नीचे झुका तो तैमूर ने उसकी पीठ पर कुल्हाड़ी मार दी, जिससे उसकी रीढ़ की हड्डी कट गई और वह नीचे गिर गया। करतार के नीचे गिरते ही तैमूर ने उसका पैर पकड़ा और उसे घसीटना शुरू कर दिया और किले से बहुत दूर ले गया। करतार की आंखें खुली थीं, वह सब कुछ देख रहा था, परंतु कुछ कर नहीं सकता था, क्योंकि रीढ़ की हड्डी कट जाने के बाद व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता है। तैमूर को किले पर अपने बेटे की लाश दिखाई दे रही थी। तैमूर को क्रोध आया और उसने करतार का सर धड़ से अलग कर दिया। तैमूर ने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि किले में मौजूद सारे सैनिकों की हत्या कर दी जाए। इसके बाद तैमूर के सैनिकों ने किले में मौजूद सभी हिंदुस्तानी सैनिकों की हत्या कर दी। हत्या करने के बाद सभी सैनिकों के सिर धड़ से अलग कर दिए गए।
तैमूर के आदेश पर उन सिरों को इकट्ठा करवाकर उनका ढेर बनाया गया। उसी ढेर के ऊपर करतार की लाश को टांग दिया गया। तैमूर ने अपने बेटे की लाश को किले के नीचे उतारकर वहीं दफना दिया। तैमूर ने हिंदुस्तान से लूटे हुए धन से एक भी पैसा नहीं लिया। सारा पैसा अपने सैनिकों और सरदारों में बांट दिया। तैमूर बसंत ऋतु में समरकंद पहुंचा, जहां पर उसने अपने मकबरे का निर्माण करवाने हेतु आदेश दिया। हिंदुस्तान पर विजय हासिल करने के बाद तैमूर ने शाहरुख, जो उसका बेटा था, उसने अपना उत्तराधिकारी बनाया। उससे कहा कि मल्लू इकबाल, महमूद खिलजी और ब्राह्मण गानी होरता को मैं तुझे सौंप रहा हूं, इनके साथ अच्छा व्यवहार करना, जिस चीज की इन्हें जरूरत हो उन्हें भिजवा देना। अगर तुझे ऐसा लगे कि वे शराब पीना चाहते हैं और सुंदर स्त्रियों के साथ आनंद उठाना चाहते हैं तो तू उन्हें रोकना मत, क्योंकि तेरा दुश्मन जितनी ज़्यादा शराब पिएगा और जितना समय सुंदर स्त्रियों के साथ बिताएगा उतना ही तेरे लिए फायदेमंद होगा। ये बातें किससे कही थी? तैमूर ने अपने उत्तराधिकारी शाहरुख से कही थी। यहाँ पर मैं आपको कुछ जानकारी और देना चाहूँगा। तैमूर को तैमूर लंग यानी कि लंगड़ा सबसे पहले किसने कहा था? तबरेज का शासक जिसका नाम था सुल्तान अहमद, उसने कहा था सबसे पहले तैमूर को तैमूर लंग। तबरेज उस समय अजरबैजान का हिस्सा था, लेकिन आज ईरान का हिस्सा है। और यहाँ पर नाम लिखे हैं मल्लू इकबाल, महमूद खिलजी। यहाँ पर खिलजी नहीं है बल्कि तुगलक है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु के बाद तुगलक शाह द्वितीय शासक बना, जो 1388 से तेरह सौ नवासी के मध्य में शासक रहा था। फिर अबू बकर शाह बना, जो कि तेरह सौ नवासी से लेकर तेरह सौ नब्बे के मध्य में शासक रहा। फिर नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह शासक बना, जो तेरह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ चौरानवे के मध्य तक दिल्ली का शासक रहा। फिर अलाउद्दीन सिकंदर शाह है, मार्च तेरह सौ चौरानवे में शासक बना, लेकिन एक महीना पंद्रह दिन शासन करने के बाद उसने क्या किया था कि दिल्ली की सत्ता अपने छोटे भाई नासिरुद्दीन महमूद तुगलक को सौंप दी थी। और नासिरुद्दीन महमूद तुगलक को ही इस किताब में क्या लिखा हुआ है, महमूद खिलजी लिखा हुआ है। और जो मल्लू इकबाल नाम लिखा हुआ है ये संभवतः अलाउद्दीन सिकंदर शाह का नाम है या फिर किसी और का भी हो सकता है, परंतु तैमूर के विवरण में इसकी कोई जानकारी नहीं है। और महमूद तुगलक का जो शासनकाल माना जाता है वो तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह ईस्वी के मध्य में माना जाता है। चौदह सौ बारह में महमूद तुगलक की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद उसी समय अफगान सरदार दौलत खान लोधी को दिल्ली का शासक बनाया जाता है, लेकिन 1514 में यानी कि दो साल बाद ही पंजाब का सूबेदार खिज्र खान उस पर आक्रमण कर देता है और पराजित करके दिल्ली पर सैयद वंश की नींव डाल देता है। हालांकि इसकी चर्चा मैंने अपने तुगलक वंश वाले वीडियो में बहुत अच्छे से की है, आप चाहो तो उसे देख सकते हो, वो वीडियो आपको इस वीडियो के अंत में मिल जाएगा। तो ये तो थी तैमूर की आत्मकथा, और तैमूर की आत्मकथा में जो कुछ लिखा था वो मैंने इस वीडियो में आपको विस्तार से बताया है। अगर आप तैमूर की आत्मकथा पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, तो वहां से आप खरीद सकते हो। वैसे तो तैमूर ने अपनी आत्मकथा में बहुत सारी जानकारी लिखी है, लेकिन हमें उस जानकारी से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जिस जानकारी का संबंध हमारे देश से है मैंने उस जानकारी को आप सबके साथ शेयर किया है। इतिहासकारों की माने तो खिज्र खान ही वो व्यक्ति था जिसने तैमूर को दिल्ली पे आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया था, परंतु इसका उल्लेख तैमूर ने अपनी आत्मकथा में कहीं भी नहीं किया है। तो ये तो थी तैमूर की आत्मकथा मैं हूं तैमूर, और उसमें जो कुछ था वो सब मैंने आपको विस्तार से बताया है। जिसका संबंध हमारे देश से था उसकी जानकारी मैंने आपको बहुत अच्छे से दी है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।